हेलो फ्रेंड्स गुड मॉनी नमस्कार फ्रेंड्स अगर आप मैला है और आप वाइट डिस्चार्ज परिशान है तो ये वीडियो आपके लिए है आप सभी का इस टोटल येल्ट यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स मैं इस वीडियो में सभी चीजे बताने वाला वाइट डिस्चार्ज होता क्यों है उसकी प्रिकॉशन क्या लेनी है और उसको आप अगर हाउस वाइफ है तो घर में भी बैटके उसको कैसे ठीक कर सकते हैं ये सब चीजे में आपको इस पर डिसकस करने वाला होते इस वीडियो को अंग तक आप अच्छे से देखना स्किप मत करना और आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना शेयर करना तो दोस्तों हम शुरू करते हैं अभी ये वाइट डिस्चार्ज होता क्यों है इसका जो है में कारण है कि हर्मोनल इंब ज्यादा हो जाता है हर्मोनल इंबैलन्स के चलते बहुत सारे हर्मोन सागे पीछे हो जाते हैं और बहुत ज्यादा कॉंप्लिकेशन नीचे बौडी में तयार हो जाते है ठीक है तो हर्मोनल इंबैलन्स के बाद दूसरा जो है जो कि आपके बौडी में केल्शियम की कमी हो के चलते आपको यह वाइट डिशाज ज्यादा हो जाता है कभी-कभी PCOD होने के चलते भी फाइबराइड होने के चलते पी-सी-वडी होने के चलते भी वाइट डिशाज ज्याज ज्यादा हो जाता है अगर यह वाइट डिशाज होता कि हुए इसमें बहुत ज्यादा बैक्ट के कोई आन्य कदर में अगर कनवर्ट हो गया तो मांड लीजे इंफेक्शन ज्यादा बढ़ रहा है तो आपको ज्यादा अलर्ट रहना है आपको ज्यादा इसकी प्रिकॉशन लेनी है ठीक है तो यह होता है यह कि एक्टॉल पाउर इसके चलते हैं सिम्टम्स जो होते हैं वो सिम्टम्स में हैं मतलब की मातर कमoned जाएगा आपको विकनेस आजाएगा और और आल आपका confidence लो हो जाएगा यह कभी-कभी में बहुत सारे मैलाओं को देखता हूँ तो कभी किसी को 10 दिन आ गया किसी को 15 दिन किसी को माहिनो माहिनो तक रहता यह वाइट इसचार्ज कभी ठीक ही नहीं हो जाता बोड़ी को हमेशा hyzen रखना है दिन में 3-4 बार आप shower लेंगे तो बढ़िया रहेगा वह भी soft soap से कोई भी chemical वाला है harmful soap नहीं उज़ करना है दूसरी बात है आपके बोड़ी में calcium और iron की मातरा regular रखनी है नॉर्मल रखनी है उसको कम नहीं होने देना है calcium ज्यादा भी नहीं होने देना है उसको maintain करना है आपका healthy diet होना चाहिए fruits वाला diet होना चाहिए यह आप घर में बैठके इसको यह कर सकते हैं और उसके ओपर remedies के रूप में मैं आपको बताने जाने वाला हूँ कि remedies के रूप में आपको एक berries जो है एक fruit से उसको आपको regular seven करना है उसका नाम है cranberry cranberry अक्सर अमरीका में US में पाया जाता है north eastern area US का north eastern area जो है और central north है वहाँ यह बहुत ज़्यादा मात्रा में उत्पाद किया जाता है तो आपको यह cranberry मिल जाएंगी cranberry के fruits आपको खाना है cranberry की एक खासियत है cranberry का जो फल रहता है वह पत्तों से ज्यादा मोटा रहता है तो बहुत सारे berries है लेकिन cranberry में बहुत ज्यादा minerals पाय जाते है बहुत ज्यादा मात्रा में vitamins पाय जाते है इस white discharge के साथ वो आपका stomach ulcer stomach cancer stomach ulcer भी ठीक करेगा stomach cancer भी ठीक करेगा दूसरी बात है कि urinary tract infection में यह बहुत ही ज्यादा कारगार सीध होता है बहुत ही ज्यादा बढ़िया काम करता है urinary tract infections में ठीक है इसके साथ आपको d-manos का d-manos its natural sugar इसको हम monosaccharides बोलते हैं यह भी आपके body में लेना है अगर आपको diabetes नहीं है तो आप d-manos का 7 d-manos ले सकते हैं और d-manos क्या है कि d-manos एक content है वो कहां से पाया जाता है वो गवच सारे fruits में हमें मिल जाता है क्योंकि d-manos actually होता क्या है d-manos आपको urinary tract infection white discharge stomach ulcer पे बहुत ज्यादा बढ़या काम करता है even d-manos और cranberry आपके heart को भी अच्छा help करता है उसका function सुदारने में ठीक है तो d-manos का 7 ऐसी case में white discharge में d-manos होना चाहिए आपके body में d-manos वो आप सकते हैं उसके बाद आपका white discharge कम होने में दीरे-दीरे मदद हो जाएगी आपको stomach cramp भी आता होगा urinary tract में आपको जल जला होता होगा तो यह सब चीजे कम हो जाएगी ठीक है दूसरी बात है आपको खयाल रखना है कि आपका calcium कमना हो आपका iron कमना हो इसलिए calcium का source आप ले सकते हैं iron का source ले सकते हैं इसके साथ अगर आप westigen हैं तो आप cranberry के साथ cranberry वेस्टिस का cranberry के साथ अल्डेडी उसमें डी मैनोज एड़ करकी दिया है बहुत ही शामदार प्रड़क्ट है आप यूज कर सकते हैं वो हमें बहुत सारे पेशेंट पर रिजल्ट मिला है जो आफटर फूड खाने के बाद बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है अगर आप वेस्टिजन नहीं है तो बाहर से आप केलशियम आईरन का सूर्स ले सकते हैं आपके खाने में केलशियम और आईरन जो जादा मात्रा में हैं इसे फूर्ड जो पाई जाते हैं तो आप कंजूम कर सकते हैं उसके साथ नोनी अगर आपको कही से मिला अच्छा quality का नोनी तो नोनी यूज़ कर सकते हैं वेस्टिज का नोनी बहुत ही शामदार है आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि नोनी में cell generation properties है जैसे भी cell मरा हुआ cell या dead cell रहता है बैक्ट्रिया की चलते है पैत्योजन की चलते है वाइट इचार्ज में बहुत सारा cell debris cell मरे हुए cells रहते हैं वो निकल जाते है तो ऐसे केस में आपके बोड़ी को नए cells तैयार होना जरूर है इसलिए नोनी साथ म आपके शरीर को नएया तैयार कर देता है तो विटामिन C आप ले सकते हैं नहीं तो C वक्तौन ले सकते हैं और इसके बाद आपकी बोड़ी एकदम clear हो जाएगा वाइड डिस्चार्ज आपको पूरी मुक्ति मिल जाएगी और वाइड डिस्चार्ज एकदम ठीक हो ठीक है तो ऐसे ही शांदर वीडियो के लिए आप टोटल हेल्थी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए